चंडीगढ़ से, जहां पर S Y L पर राज्य मंत्री कृष्ण बेदी ने बयान दिया है। जी हां, S Y L को लेकर राज्य मंत्री कृष्ण बेदी की ओर से बयान दिया गया। उन्होंने कहा कि S Y L के मुद्दे पर योजना बनाई जाएगी, सी एम अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे, पंजाब के साथ भी बातचीत की जाएगी। ये तमाम बातें कृष्ण बेदी ने कही हैं। आपको बता दें, कृष्ण बेदी ने कांग्रेस पर भी निशाना साधा है। सी एम अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे, ये तमाम बातें उन्होंने कही हैं और निशाना साधा गया है कृष्ण बेदी की ओर से। उन्होंने ये भी कहा कि पंजाब के साथ बातचीत की जाएगी। S Y L का मुद्दा जो एक लंबे वक्त से चलता आ रहा है, उसे लेकर कांग्रेस पर निशाना साधा गया है कृष्ण कुमार बेदी की ओर से। और उन्होंने साफ किया है कि पंजाब से बातचीत इसे लेकर की जाएगी। बी जे पी को कोसते कांग्रेस की चार पीढ़ियां निकल गई। बी जे पी को इसे लेकर कोसते रहे हैं लगातार और अनदेखी करने वालों को जनता नहीं बख्शती है। ये तमाम बातें बेदी ने कही हैं। चंडीगढ़ में ये तमाम बातें उनकी ओर से कही गई है। Haryana सरकार का नया प्लान भी उनकी तरफ से बताया गया। उन्होंने कहा कि अब जो है चुनाव प्रत्यक्ष रूप से होंगे, ये सरकार का नया प्लान है। नगर निगम की तर्ज पर नगर परिषद के चुनाव भी अब सीधे तौर पर होंगे। यानी कि हाल ही में जो पहले चुनाव हुए थे, मेयर के जो चुनाव होते थे वो पहले अप्रत्यक्ष रूप से होते थे, लेकिन अब नगर पालिका के जो अध्यक्ष होंगे उनके चुनाव भी प्रत्यक्ष रूप से यानी कि डायरेक्ट होंगे। बी जे पी सरकार ने ये तय की है तमाम चीजें। कृष्ण कुमार बेदी ने ये तमाम बातें कही। नब्बे विधानसभा क्षेत्रों में पदाधिकारियों के साथ काम किया जाएगा और उसके अलावा जिन बूथों पर लोकसभा चुनाव में पिछड़े हैं उन पर बी जे पी आगे काम करेगी। सी एम प्रदेश में जन आशीर्वाद यात्रा शुरू करेंगे, जनता का आशीर्वाद लेने के लिए जाएंगे। अठारह अगस्त को कालका के मंदिर से इस यात्रा की शुरुआत की जाएगी और Haryana के सी एम मनोहर लाल ये यात्रा करेंगे। जन आशीर्वाद यात्रा है जहां पर जनता का आशीर्वाद लेने के लिए जनता के बीच जाएंगे सी एम मनोहर लाल। S Y L के मुद्दे पर योजनाएं बनाई जाएंगी। ये तमाम बातें S Y L के मुद्दे को लेकर भी कही गई। कृष्ण कुमार बेदी की ओर से सी एम अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे, पंजाब के साथ मसले को लेकर बातचीत की जाएगी। ये तमाम बातें उन्होंने कही हैं कि पंजाब के साथ भी S Y L के मसले को हल करने की कोशिश की जाएगी। और इसी के साथ कांग्रेस पर भी निशाना साधा गया। कांग्रेस को भी तमाम बातों को लेकर घेरा गया कि बी जे पी को कोसते हुए कांग्रेस की जो है चार पीढ़ियां निकल गई। ये तमाम बातें कही गई हैं कृष्ण कुमार बेदी की ओर से चंडीगढ़ में। अनदेखी करने वालों को जनता नहीं बख्शती है, ये भी कहा कृष्ण कुमार बेदी ने। और Haryana सरकार का नया ऐलान जो है, जहां पर प्रत्यक्ष रूप से अब चुनाव होंगे, चाहे वो नगर निगम के चुनाव हो या पार्षदों के चुनाव हो, अब डायरेक्ट होंगे, ये सरकार ने फैसला लिया है।